यूपी के कई जिलों में बाड का खत्रा होने के बाद मुक्यमंत्री योगिया दितनात ने दौरा भी किया और गोरकपुर के आज केंपियर गंज और साहे जनवा में उन्होंने बाड पीडितों को रहत समगरी बाटी है राशन आदी का वित्रल किया और आप देख सकते हैं क कि यहां पर जो महिलाएं बैठी हुई है इस साहे जनवा के मुरारी इंटर कॉलेज में हो और यहां पर इन्हें बाड की जो रहत समगरी है वो दी गई है कई गाओं की महिलाएं और पूरुष यहां पर आए हुए है जिनका घर या गाओं बाड की चपेट में हो और यही वज़ा है कि यहां पर इनको बुलाए गया था हूं मुख्यमंत्री के हाथों खुद इन लोगों ने रहात समगरी मिलिये चोटे-चोटे बच्चों को भी उन्होंने दुलार किया और आप देख सकते हैं कि उनको बिस्किट और चॉकलेट भी मुख्यमंत्री ने खुद अप किरन भार्ति का किस गोई की उत्रीकों लिंए अच्य बते हैं गां इतना पानी आ गया कि हम लोग नाव से लोगों को आ ना पड़ रहा है और यही वजया है कि जो खत्रह वो भी है लेकिन उसके बावजूद सरकार उनके साथ है और जान लेते हैं और भी मैला हैं यह बता ही क्या नाम है गुंजा कहा किस गाओं की रहना है उत्री को लिया अच्छा यह बताईए आप यहां पर आईए रहाज समगनी मिली है तो ठीक लग रहा है यह सही है हाँ ठीक ही लग र कुलिया के दूतरी कुलिया क्या नाम है आपका फुल बादन अच्छा यह बताईए मुक्रमंत्री आयते रहात सहायता मिली है तो कितना आप लोग रहात महसूस कर रहे हैं बहुत अच्छा लगा है हमको सब सभी लोगों का उन्होंने तो काया मकान अगर गिर जाएगा तो अच्छा जो सहायता मिल रही है आप लोग खुश है इसे खुश है खुश है और वग्त ऐसा है बाड का और बाड के वज़ा से लोगों के मुश्किले बढ़ी है और यही वज़ा है कि जब मुक्यमंत्री खुद महुचे हैं सहायता देने के लिए तो उन्हें इस आर्थिक मदद से काफी खुशी मिल रही है और रहात भी नीरश्रवास्तों एबीपी गंगा गुरकपूर एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी